हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-09 का यूनिट सेकंड पढ़ने जा रहे हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे कि इस यूनिट के अंदर में टोटल कितने लेसन्स हैं, उन लेसन्स के बेसिस पे किस तरह के टॉपिक्स बन रहे हैं और उन टॉपिक के बेसिस पे क्या क्वेश्चंस होगा, उनके आंसर कैसे लिख सकते हैं, उसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं। एक तरह से हम ये कह सकते हैं कि एक सेलेक्टिव स्टडी होगा जिसमें कम समय में हम एक चैप्टर को लेकर उसके अंदर में क्या-क्या चीज़ें ज़रूरी हैं, कौन से टॉपिक ज़रूरी हैं, कौन सा क्वेश्चन ज़रूरी है, आंसर किस तरह का हो सकता है, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। शॉर्ट वीडियो होगा, ज़्यादा बड़ा डिस्कशन नहीं रहेगा और आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल रहेगा सिलेबस को कंप्लीट करने में कम समय के अंदर में। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हमारा जो यूनिट टू है उसका नाम है निर्माणकारी चरण। अब देखो, हमारा भारत जो है उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हुआ। तो उन्नीस सौ सैंतालीस में ऐसा तो था नहीं कि रातों रात आज़ाद हो गया, रातों रात अनाउंस कर दिया कि भारत आज़ाद हो गया। उसके लिए एक लंबा संघर्ष का काल चला, ठीक है, बहुत सारे आंदोलन हुए, बहुत सारे लोगों ने बलिदान दिया, तब जाकर आज हम स्वतंत्र भारत में रहते हैं, ठीक है। तो उसका जो बलिदान देने का समय रहा या जो भी पूरा संघर्ष का काल रहा, तो बना कैसे, तो उसका एक निर्माणकारी चरण था, फॉर्मेटिव फेज था, जहां पे इन सब का बुनियाद रखा जा रहा था। तो सबसे पहले एक आता है विचारधारा, जिस विचारधारा के बेसिस पे हमने आज़ादी पाई, तो उस विचारधारा को हम कहते हैं राष्ट्रवाद की विचारधारा। तो भारत के अंदर में वो राष्ट्रवाद की विचारधारा पनपी कैसे, इस यूनिट के अंदर में पहले चैप्टर के अंदर हम बात करने वाले हैं चैप्टर नंबर फिफ्थ, जहां पे हम बात करेंगे भारतीय राष्ट्रवाद की बुनियाद। देखो, अब राष्ट्रवाद होता क्या है, पहले वाले यूनिट में मैं बता चुका हूं, अगर नहीं देखे हो तो पहले वाला यूनिट देख लें, और इसके कुछ चैप्टर्स भी मैं करवा चुका हूं MHI-9 के, तो वो भी आप प्लेलिस्ट में देख सकते हो, जहां पे आपको डिटेल में समझ में आ सकता है। अब देखो, हम बात करते हैं भारत के अंदर में राष्ट्रवाद की बुनियाद किस तरह से रही, तो इसके अंदर में दो टॉपिक इंपॉर्टेंट आते हैं। पहला एक टॉपिक आता है कि लोकप्रिय आंदोलन की विरासत। यहाँ पे एक क्वेश्चन बनकर आ जाता है कई बार कि भारत के अंदर में जो भी लोकप्रिय आंदोलन हुए उसकी विरासत क्या थी। अब लोकप्रिय आंदोलन कौन-कौन से थे, तो सामंत विद्रोह जो होता है, सन्यासी विद्रोह होता है, फकीर विद्रोह होता है, तो ये सारे जो विद्रोह होते हैं अंग्रेजों की बुनियाद हिला देते हैं, ठीक है। जो ईस्ट इंडिया कंपनी होती है, अंग्रेज होते हैं, उनकी बुनियाद हिला देती है, उनकी रातों की नींद छीन लेती है। और ये जो जितने भी विद्रोह होते हैं ये बुनियाद के तौर पर काम करते हैं, ठीक है, विरासत के तौर पर काम करते हैं भारतीय राष्ट्रवाद का। क्यों? देखो, संथाल विद्रोह की बात करो, चाहे सन्यासी विद्रोह की बात करो, चाहे फकीर विद्रोह की बात करो, कहीं ना कहीं वो लोगों को जागरूक कर रहे होते हैं कि आपको अपने देश के लिए लड़ना है, खड़ा होना है। इसके लिए क्या-क्या चीजें की जा रही थी, तो अखिल भारत, भारत का सपना देखा जा रहा था कि पूरा भारत हमारा होगा, अखिल भारत स्वतंत्रता की बात की जा रही थी। भू राजस्व नीति जो अंग्रेजों ने बनाई थी उसको लेकर अपोज किया जा रहा था अंग्रेजों को, उसको लेकर उसका विरोध किया जा रहा था, ठीक है। कृषि वाणिज्यीकरण, कृषि व्यवस्था के वाणिज्यीकरण को लेकर अंग्रेजों को विरोध किया जा रहा था। धन निकासी, जो धन को अंग्रेज ले जा रहे थे बाहर, ठीक है, धन निकासी को लेकर यहाँ पे अपोज किया जा रहा था। जो संसाधन थे, संसाधन को लेकर वहां पर जो जितने भी रिसोर्स हुआ करते थे उसको लेकर यहाँ पर उसके बारे में बात किया जा रहा था। तो इसके कारण से यहाँ पे क्वेश्चन बनता है, ठीक है। क्वेश्चन ये आएगा कि लोकप्रिय विद्रोह की विरासत भारतीय राष्ट्रवाद का मतलब किस प्रकार से बनता है, भारतीय राष्ट्रवाद में समझाइए, ठीक है, या भारतीय राष्ट्रवाद की बुनियाद का लोकप्रिय विरासत को समझाइए, लोकप्रिय विद्रोह की विरासत को समझाइए। तो कौन कौन से विद्रोह आ जाते हैं, तो बहुत सारे हैं, मेनली आप बता सकते हो संथाल, सन्यासी, फकीर, ये सारे विद्रोह के बारे में बता सकते हो। ये जितने भी हैं ये अट्ठारह सौ सत्तावन के पहले के टाइम पीरियड के बारे में हम यहाँ पे बात करते हैं, ठीक है। आपको टाइम ऑफ फ्रेम याद करके चलना है एम एच आई नाइन के अंदर में, क्योंकि एक ही टाइम ऑफ फ्रेम के अंदर में सारे इंसिडेंट घटते हैं, तो आपको टाइम ऑफ फ्रेम अगर आपके माइंड में सेट है तो फिर आप इजीली आंसर दे पाओगे। यहाँ पे एक सेकंड क्वेश्चन बनकर आता है। सेकंड क्वेश्चन रहता है कि ब्रिटिश प्रशासनिक कार्रवाई। अब देखो जितने भी विद्रोह हुए, जितने भी विद्रोह हुए, चाहे संथाल विद्रोह हो, चाहे फकीर विद्रोह हो, सन्यासी विद्रोह हो, इनके ऊपर किसी न किसी तरह की कार्यवाही तो की गई होगी ना भाई, कार्यवाही तो की गई होगी, एक्शन तो लिया गया होगा। तो एक्शन क्या लिया गया, ठीक है। तो देखो जो भी एक्शन लिया गया उसका इंपैक्ट क्या पड़ता है, तो सबसे पहले एक्शन के तौर पर तो ये देखा जाता है कि भैया उन्होंने क्या किया, प्रेस एक्ट लागू कर दिया कि भैया अब जो भी प्रेस है, जो भी मीडिया है, उसके ऊपर में बाउंडेशन लगा दिया कि वो कुछ भी अपनी मर्जी से छाप नहीं सकते। एक टाइम ऐसा था कि बहुत सारे नाटक, बहुत सारे मैगजीन्स, बहुत सारे कार्टून के थ्रू अंग्रेजों का विरोध किया जाता था, ठीक है, पर उसके ऊपर में रोक लगा दिया गया, अखबारों के ऊपर में रोक लगा दिया गया, ठीक है। कई नए तरह के कानून लाए गए जिसमें लोगों को पकड़ा गया, जो भी अंग्रेजों के विरुद्ध विरोध कर रहे थे, विरोध कर रहे थे या उनके लिए खिलाफ काम कर रहे थे, भड़काने का काम कर रहे थे लोगों को, उनको पकड़ा गया, जेल में डाला गया, ठीक है। पर यहाँ पे एक चीज़ लाई गई, न्याय का अधिकार लोगों को इंट्रोड्यूस किया गया। न्याय का अधिकार इंट्रोड्यूस करने का मतलब क्या था कि लोगों को ये कहा गया कि आप न्याय के लिए आवाज़ लगा सकते हो, पर यहाँ पे भी बायस्ड न्याय देखा गया जहाँ पे अंग्रेजों के हक में न्याय दिया जाता था, कलर बेसिस पे, एक तरह से ये बोल सकते हो। ये जितना भी इम्पैक्ट था, जो भी ये सारा चीज़ें चल रहा था, इसका रीज़न रहता है अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह का, ठीक है, क्योंकि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का रूप ले लेता है जितने भी एक्ट वैक्ट लगाए गए, ये इसका इम्पैक्ट आगे चल के दिखता है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के तौर पर। और उसके बाद जितने भी ये सारे चीज़ों करने का कारण रहता है, एक नस्लीय भेदभाव जो था ना अंग्रेजों के द्वारा जो किया जा रहा था, नस्लीय भेदभाव, वो भी एक इसका कारण बनकर उभरता है, ठीक है, समझ में आता है। तो इस चैप्टर के अंदर में यही टॉपिक रहने वाले हैं, इस तरीके से आप एक्सप्लेन कर सकते हो और अच्छे नंबर मिल जाएंगे आपको। अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर सिक्स, जहां पे हम बात करते हैं आर्थिक राष्ट्रवाद, ठीक है, ये है, होता क्या है। अब देखो हमने ऊपर भी यूनिट फर्स्ट में भी पढ़ा था आर्थिक राष्ट्रवाद के बारे में। तो आर्थिक राष्ट्रवाद होता क्या है, तो जहां पे मतलब मेनली श्रम और पूंजी के निर्माण में घरेलू नियंत्रण की हम बात करते हैं। देखो जो भी पैसे का जो चेंजेस होता है ना, श्रम, चाहे आप अपने वर्क का चेंजेस कर रहे हो, जो कुछ भी चीजें कर रहे हो, तो वहां पे ना घरेलू नियंत्रण की हम बात करते हैं कि भैया मेरे घर का नियंत्रण हो। सपोज करो आज के समय में पीछे हम कोई इंसिडेंट की बात करते हैं तो पीछे आप जब हमारे जो कानून मंत्री रविशंकर प्रसाद थे तो उस समय ट्विटर के साथ में बहुत सारी इंसिडेंट हो रही थी। ट्विटर कई बार हमसे मतलब गलत तरीके से बिहेव कर रहा था इंडियन गवर्नमेंट के साथ में, ठीक है, बहुत ज़्यादा नोकझोंक हो रही थी। एग्जाम्पल के लिए हम समझते हैं, ठीक है। तो उस समय वो ट्विटर इस तरह से दिखा रहा था कि वो हमारी गवर्नमेंट से सुपीरियर है, ठीक है, वो हमारी गवर्नमेंट से सुपीरियर है, ये इस तरह से दिखाने की कोशिश कर रहा था। तो हमारे गवर्नमेंट ने कई तरह के सैंक्शंस लगाए, कई तरह के केस लगाए गए उसके ऊपर में किए गए, ठीक है, उसको बुलाकर बैठाया गया, समझाया गया, तब उसके बाद में वो समझता है। तो यहाँ पे नॉर्मली जो श्रम और पूंजी का ना जो निर्माण है वो घरेलू नियंत्रण में हो, मतलब जो भी चीज़ें आप काम कर रहे हो ना, मेरे घर में आए हो ना काम करने के लिए, तो भाई वो मेरे नियंत्रण में होना चाहिए, सिंपल सी बात। पर यहाँ पे आर्थिक राष्ट्रवाद में एग्जाम्पल था। आर्थिक राष्ट्रवाद के अंदर में क्या होता है, जैसे अंग्रेज आए हुए थे हमारे भारत के अंदर में, तो जो पूरा श्रम का नियंत्रण हो, पूंजी का नियंत्रण हो, किसके अंडर में था, अंग्रेजों के अंडर में था, ईस्ट इंडिया कंपनी के अंदर में था। तो उसके कारण से यहाँ पे आर्थिक राष्ट्रवाद का जन्म होता है, जहाँ पे ये लोगों को समझाया गया कि आप कमा रहे हो वो लेके जा रहे हैं, आप उगा रहे हो फसल वो लेके जा रहे हैं, आपका ज़मीन है आप ही फसल उगा रहे हो, अगर आप अपनी गवर्नमेंट को दोगे तो समझ में आता है कि चलो वो गवर्नमेंट आपके ऊपर ही लगाएगी वापस में, ठीक है। आज हम टैक्स भरते हैं, टैक्स हमारे ऊपर ही लगता है, पर उस टाइम पे क्या था कि हम उनको टैक्स देते थे और वो टैक्स ब्रिटेन चला जाता था, ठीक है। तो वहाँ पे आर्थिक राष्ट्रवाद का जन्म होता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन यही बनकर आता है, पहला क्वेश्चन क्या आर्थिक राष्ट्रवाद है क्या, तो वहाँ पे आप बता सकते हो श्रम और पूंजी के नियंत्रण के लिए घरेलू नियंत्रण, मतलब श्रम और पूंजी पर घरेलू नियंत्रण को हम आर्थिक राष्ट्रवाद के तौर पे देखते हैं, ठीक है। दूसरा यहाँ पे क्वेश्चन ये आ जाता है कि भारत के अंदर में आर्थिक राष्ट्रवाद क्या है। एक तो आर्थिक राष्ट्रवाद क्या है और दूसरा भारत के अंदर में आर्थिक राष्ट्रवाद किस प्रकार का है वो आप बताओगे। तो भारत के अंदर में आर्थिक राष्ट्रवाद की जरूरत क्यों पड़ता है, जैसे औद्योगिकरण की स्टार्ट होता है, जैसे इंडस्ट्रियलाइजेशन स्टार्ट होता है, धन का निकासी किया जाता है, संसाधनों को निकाला जाता है, मतलब भारत से ब्रिटेन लेके जाया जाता है धन को, संसाधन को, आर्थिक शोषण लोगों का किया जाने लगता है, कई तरह के टैक्स व्यवस्था लागू की जाती है, ठीक है। उसके बाद भारत के अंदर में आर्थिक राष्ट्रवाद की विचारधारा को इंट्रोड्यूस किया जाता है। इंट्रोड्यूस करने वाले मेनली जो होते हैं दादा भाई नौरोजी, गोविंद रानाडे, गोपाल कृष्ण गोखले और भी बहुत सारे जो विचारक थे वो यहाँ पर मौजूद होते हैं, ठीक है, समझ में आता है। इस यूनिट का जो हमारा अगला चैप्टर है चैप्टर नंबर सेवन, जिसके बारे में हम बात करें तो यहाँ पे हम बात करते हैं कि बौद्धिक और सामाजिक क्षेत्र में उपनिवेश का, उपनिवेशवाद का प्रतिरोध। अब देखो बौद्धिक और सामाजिक क्षेत्र क्या होता है, मतलब एक तरह से पढ़ा लिखा जो वर्ग था, इंटेलेक्चुअल वर्ग था, इंटेलेक्चुअल जो वर्ग था, उसने किस तरह से सामाजिक क्षेत्र में उपनिवेशवाद का विरोध करना शुरू किया। उपनिवेशवाद मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी का विरोध करना शुरू किया। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन ये बनकर आता है कि सांस्कृतिक वैचारिक विरोध क्या होता है, ठीक है, सांस्कृतिक वैचारिक विरोध है क्या भाई, ठीक है, सांस्कृतिक तौर पर हम किस तरह से विरोध करते हैं। तो इसके अंदर में हम दिखाते हैं कि सांस्कृतिक के मध्य संघर्ष में किस तरह से, मतलब भाषा को लेकर, शिक्षा को लेकर, ठीक है, जो सांस्कृतिक के मध्य संघर्ष होता है ना, आज के समय में हम क्या है कि हम अपना जो मुख्य भोजन है वो नहीं करते, हम मोमोज खाते हैं, बर्गर खाते हैं, अलग अलग चीज़ें खाते हैं, हम अपना मुख्य भोजन भूल गए। आप जिस जगह से बिलोंग करते हो वहाँ का मुख्य भोजन रहता होगा, जैसे मैं बिहार से बिलोंग करता हूँ, ठीक है, तो वहाँ का इवनिंग के अंदर में कुछ अलग तरह की चीज़ें खाई जाती थी, पर आज के समय में हम इवनिंग होता है तो हम कुछ अलग खा रहे हैं, दिल्ली में रह रहा हूँ तो यहाँ पर अलग खा रहे हैं, तो हमने अपना मुख्य भोजन भूल गए, हमारा जो मुख्य पहनावा था वो भूल गए। तो सांस्कृतिक आधार पर जो परिवर्तन आया, प्रतिरोध हुआ, उसके बारे में बात किया जाता है। कौन इसके बारे में बात करता है? तो बौद्धिक वर्ग, जो पढ़ा लिखा इंटेलेक्चुअल वर्ग था, जो समझदार वर्ग था, वो इसके बारे में यहाँ पे बात करता है। दूसरा यहाँ पे एक टॉपिक बनता है कि सांस्कृतिक वैचारिक प्रतिरोध तथा आरंभिक राष्ट्रवाद, ठीक है, इसके बेसिस पे जो सांस्कृतिक प्रतिरोध किया गया, सांस्कृतिक वैचारिक प्रतिरोध हुआ संस्कृति को लेकर, उसके ऊपर में राष्ट्रवाद का जन्म कैसे होता है, राष्ट्रवाद की विचारधारा कैसे आती है, उसके बारे में बात किया गया। अब लोगों को ये कहा गया कि भैया आप सूट पैंट पहन रहे हो तो उससे आपका देश का भला हो रहा है क्या, ठीक है। आज के समय में जैसे हम कहते हैं, अभी दो दिन पहले केजरीवाल जी ने कहा कि हमें चीन के सामान का बायकॉट करना चाहिए, बिल्कुल सही बात है, करना चाहिए, सभी लोगों को करना चाहिए, आई सपोर्ट इट। यहाँ पे एक क्वेश्चन ये बनता है कि अगर हम चीन का सामान खरीदते हैं सभी सभी से, तो क्या उसमें हमारे इंडिया का कोई बेनिफिट है क्या? कोई बेनिफिट नहीं है, उसमें चीन का बेनिफिट है। हमें थोड़ा सा एडजस्ट करना की ज़रूरत पड़ेगी। सूट बूट अगर हम पहनते हैं ना तो थोड़ा सा स्टाइलिश लगेंगे, थोड़ा मॉडर्न लगेंगे, वो समझ में आता है मुझे, ठीक है। अच्छा, अगर हमें फ़ोन, सस्ता फ़ोन चलाना है तो हम रेडमी, ओप्पो ये यूज़ करेंगे, सस्ते में हमारा काम निपट जाएगा, समझ में आता है मुझे। पर अगर आपको अपने देश के बारे में सोचना है तो हमें देश के लिए देश की चीज़ों को यूज़ करने की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ पे ये इस बारे में बात किया जा रहा है, ठीक है। तो उस तरीके से राष्ट्रवाद की भावना आती है जब हम अपने क्षेत्रीय संस्कृति की बात करते हैं, उसको आगे बढ़ाने की बात करते हैं, तो वहाँ पे राष्ट्रवाद की भावना आ जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे दूसरा टॉपिक बन जाता है कि सांस्कृतिक वैचारिक प्रतिरोध से आरंभिक राष्ट्रवाद किस तरह से उदय हुआ, उसके बारे में यहाँ पे बात करते हैं। तो नॉर्मली अगर इसके अंदर में देखोगे तो आ, कई सारे जो बौद्धिक इंटेलेक्चुअल जो वर्ग था उसने क्या किया, नील दर्पण, ठीक है, जमींदार दर्पण, आनंद मठ हो गया, बंकिम चंद्र के द्वारा जो लिखा गया था, ठीक है, मातृभूमि हो गया, इस तरह के कई सारे जो ग्रंथ लिखे गए, कई सारे के पब्लिशंस किए गए, उसके थ्रू लोगों को जन जागृत कर रहा था। बौद्धिक वर्ग वर्ग करता क्या है, मान लो जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूँ तो मैं भी एक बौद्धिक वर्ग के अंदर में आऊँगा, इंटेलेक्चुअल वर्ग के अंदर में आऊँगा और अपने नॉलेज के बेसिस पे जो चीज़ें मुझे आती हैं, अपनी वीडियो के बेसिस पे, अपने चैनल के बेसिस पे आपको मैं क्या कर रहा हूँ, जागरूक कर रहा हूँ कि ये चीज़ें इस तरीके से हैं।
ठीक है, तो इंटेलेक्चुअल वर्क ने सांस्कृतिक वैचारिक प्रतिरोध किस तरह से किया, तो इन चीज़ों के जरिए किया। ठीक है, अलग अलग तरीके से लोगों तक पहुंचाया। ठीक है, यहाँ पे मेनली अगर नाम देखोगे तो दयानंद सरस्वती, श्री रामकृष्ण परमहंस और भी बहुत सारे जो व्यक्ति थे उनके बारे में किया जाता है। बंकिम चंद्र जो जिन्होंने आनंद मठ लिखा था, ठीक है, मातृभूमि लिखा था, उसके बारे में यहाँ पे हम बात करते हैं। ठीक है, अगला जो चैप्टर यहाँ पे अगला जो एक क्वेश्चन बनता है इस वाले टॉपिक के, इसी चैप्टर के अंदर में एक क्वेश्चन बनता है कि स्वदेशी बुद्धिजीवियों का सार्वभौमिकता। स्वदेशी बुद्धिजीवी मतलब, स्वदेशी मतलब क्या होता है, स्व मतलब अपना, देसी मतलब अपने देश का। ठीक है, स्वदेशी बुद्धिजीवी जो अपने देश के बुद्धिजीवी थे, जो अपने देश के इंटेलेक्चुअल थे, ठीक है, उन्होंने किस तरह से अपने सार्वभौमिकता के बारे में बात किया। तो अपने देश के इंटेलेक्चुअल कौन थे, जो पढ़े लिखे बड़े वर्ग से लोग आते थे, उसके बारे में बात करते हैं। जैसे होमी के भाभा, ठीक है, होमी के भाभा, एम जी रानाडे, पार्थ चटर्जी हो गया, ईश्वरचंद्र विद्यासागर हो गया, स्वामी दयानंद सरस्वती हो गए, ये जितने भी थे ना, इन्होंने अपने अपने फील्ड में महारत हासिल कर रखी थी और इन्होंने इनके द्वारा कुछ बोला जाना एक मतलब मायने रखता था, माइलस्टोन के तौर पे काम करता था लोगों के लिए कि हाँ यहाँ पे कुछ परिवर्तन आया, ब्रेक थ्रू के तौर पे काम करता था। ठीक है, तो वो यहाँ पे हम इसके बारे में बात करते हैं। तो टोटल तीन क्वेश्चन बनते हैं इस चैप्टर के अंदर में। और अगले चैप्टर की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ चैप्टर चैप्टर नंबर एट, जहाँ पे हम बात करते हैं उग्र एवं जन आधारित राजनीति की और स्वदेशी आंदोलन। अब देखो धीरे धीरे जो आंदोलन था वो बढ़ रहा था, अब इंटेलेक्चुअल वर्ग भी आ गया, उसने अपने बौद्धिक आधार पर लोगों को जागरूक भी किया। तो अब कहीं कहीं पे उग्र होता जा रहा था, कहीं कहीं पे जन आधारित लोगों की बहुत ज़्यादा संख्या जुट रही थी। तो किस तरीके से ये आंदोलन चल रहा था उसके बारे में यहाँ पे क्वेश्चन आते हैं। तो यहाँ पे दो टॉपिक बनते हैं। पहला टॉपिक रहता है कि स्वदेशी आंदोलन का जनक क्या रहा, जन्म कैसे हुआ। ठीक है, स्वदेशी जो भी आंदोलन रहा, स्वदेशी आंदोलन रहे, उसका जन्म कैसे हुआ, उसको लेकर आ जाता है जनक के तौर पे। तो नॉर्मली देखा जाता है स्वदेशी आंदोलन का जन्म किस तरह होता है, तो लॉ जो बंगाल का विभाजन किया जाता है उन्नीस सौ छह के अंदर में, बंग भंग, बंगाल का विभाजन, उसके बाद ही ना जो वहाँ पे हिंसा होती है, उसके बाद यहाँ पे स्वदेशी आंदोलन का जन्म होता है। लॉर्ड कर्जन की जो नीति थी उसके बेसिस पे भी यहाँ पे देखा जाता है, जो बंगाल विभाजन के लॉर्ड कर्जन की नीति थी उसके बेसिस पे भी यहाँ पे स्वदेशी आंदोलन का जन्म जनक होता है, जन्म होता है। पश्चिमीकरण का जो विरोध कर रहे होते हैं ना लोग, जो पश्चिमीकरण के वेशभूषा, पहनावा, खान पान, उसका जो विरोध कर रहे होते हैं, उसकी आइडियोलॉजी का विरोध कर रहे होते हैं, उसके कारण से भी यहाँ पे स्वदेशी आंदोलन का जन्म होता है। भारत की जो आर्थिक स्थिति होती है जो डे बाय डे खराब हो रही होती है, उसके कारण से भी यहाँ पे स्वदेशी आंदोलन की बात की जाती है। ठीक है, स्वदेशी मूवमेंट की। यहाँ पे एक दूसरा क्वेश्चन रहता है कि स्वदेशी मूवमेंट हिंसा की ओर कैसे चला गया। ठीक है, किस तरह से स्वदेशी आंदोलन का जो मूव था वो हिंसा की ओर चला गया, ये एक क्वेश्चन ये रहता है। और दूसरा ये रहता है कि पतन कैसे हुआ, एक यहाँ पे ये भी क्वेश्चन आपको पढ़ने की जरूरत रहती है कि पतन किस प्रकार से स्वदेशी आंदोलन रहा, सक्सेसफुल क्यों नहीं हो पाया, ये आपको पढ़ने की जरूरत रहेगी। ठीक है, समझ में आता है दोस्तों यहाँ पे।
अगले यूनिट की अगर हम बात करेंगे तो ये अगला यूनिट हमारा थर्ड यूनिट स्टार्ट होगा। नेक्स्ट वीडियो के अंदर में हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे। ये वाला वीडियो यहीं पर हम समाप्त करेंगे। अगर आपको कहीं पे भी कोई डाउट है, कोई टॉपिक समझ में नहीं आया तो आप कमेंट करके पूछ लीजिए, मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। और आपका एग्ज़ाम पास में है तो इस तरीके से अगर आप पढ़ते हो तो आपको ईजी रहेगा कि चैप्टर में से हाँ ये चैप्टर है, इसके अंदर में से ये चीज़ें रहीं, और आप ईजिली उसको कवर कर सकते हो कि ये तीन टॉपिक बताया तो इन तीन टॉपिक को ही पढ़ना है, इस तरीके से पढ़ना है, तो अपने ईजिली आप कंप्लीट कर सकते हो अपना सिलेबस को। एंड लास्ट मैं दो चीज़ें ऐड करना चाहूँगा। फर्स्ट ये कि आप अगर MA History के लिए प्रिपेयर कर रहे हो और अच्छे नंबर लाना चाहते हो तो The E Nub पर बहुत सारी वीडियोस डली हुई हैं। स्पेशली आपको लास्ट फाइव ईयर की वीडियोस देखनी चाहिए, जो भी आपका सिलेबस है उसकी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की वीडियो देखनी चाहिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो देखनी चाहिए, जिसके बेसिस पे आपके अच्छे नंबर बन सकते हैं। आप उनको जरूर देखिए, ठीक है, और अच्छे नंबर आप ला पाओगे। और दूसरा चीज़ ये ऐड करना चाहूँगा, अगर हमारी वीडियो अच्छी लग रही है, आपको समझ में आ रहा है, आपके लिए हेल्पफुल है, वैल्यूबल है, अगर आपको लगता है कि ये वैल्यूबल है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। और सब्सक्राइब के बगल में ज्वाइन का बटन है, उसको भी ज्वाइन करें, आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा। अगर आपको MA History कंप्लीट करना है तो हमारे साथ कंप्लीट कीजिए। Bye bye, take care, all the best friends, thank you so much.